ये गाइस कैसे आप लोग आप शौर कि आप लोगों बहुत ही अमेजिंग होगी आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ on-page SEO के बारे में ऐसे points जो आपके लिए बहुत ही important है अगर आप on-page SEO करते हैं तो ये सारे भी points जो हैं वो आपको ध्यान में रखने हैं तो चलिए वीडियो को start करते हैं और end तक देखते हैं कि कौन से ऐसे points हैं जो आपको SEO on-page SEO करते वक्त ध्यान रखने होते हैं वीडियो को आण तक जरूर देखेगा मेरा नाम है Manjit Singh और आप देख रहें आपका अपना चैनल Digital Manjit तो सबसे पहले जो है हम बात कर लेते हैं कि on-page SEO हमें करना कहां पर होता तो definitely यह जो on-page SEO है उसके लिए हमें एक website चाहिए होती है website के अंदर जब हम कोई content posting करते हैं या page को design करते हैं या उसके अंदर को है हमारा चलिए start करते हैं पहले point को पहला point होता है आपका crawling अगर आपके जो page है वो अगर properly crawl नहीं होता है तो definitely आपके पास कोई traffic नहीं आएगी because crawling एक ऐसा feature है एक ऐसा term है जिससे आपके जितने भी search engines हैं उनको यह पता चलता है ही आपके page के उपर में क्या content available है और उसी के base के उपर में जब कोई user search करता है तो आपके जो search engines हैं वो आपकी website तो traffic को पहुंचाने का काम करते हैं दूसरा हम बात करते हैं indexing जब भी हम कोई page बनाते हैं तो हमारा जो सबसे बड़ा search engineer जो की है Google हम शौर सभी को पता होगा तो वहाँ पर हमें हमारा जो page है वो indexing करवाना बहुत important है वैसे तो बहुत सारे हमारी website पे page होते हैं और सभी page जो है वो index नहीं होते हैं लेकिन अगर हम कोई ऐसे important जो articles हैं उनको लिख रहे हैं जिससे हमें लगता है कि हमारी website पे काफी अच्छा traffic आ सकता है तो उसके लिए हमें indexing करवाना उस page के लिए बहुत ही important हो जाता है तीसरा हम बात करते हैं site map site map again जो है आपके indexing और crawling के साथ में ही combine feature है बड़ आप कुछ है site map को भी हमेशा check करते रहना है कि आपका जो site map है वो properly time to time update हो रहा है कि नहीं क्या आपका site map जो है कहीं block तो नहीं है easy accessible है so that कि आपका जो भी indexing है या crawling का जो issues है वो ना हो सके चौथा हम बात करते हैं mobile friendly तो जो भी आप page design कर रहे हैं या जो भी उसमे articles डाल रहे हैं या images का इस्तेमाल कर रहे हैं वो आपकी mobile friendly होनी चाहिए आप जो है website के desktop website पे कोई अलग content या फिर mobile के अंदर अलग content नहीं दिखा सकते आपको एक ही content को जो है optimize करना होता in a such a way कि वो आपका mobile की उपर जब user देखे तो उसको भी perfect नजर आना चाहिए तो परवा लंक्स create करते वक्त हमें बहुत ही ध्यान रखना है कि जो हमारा article है जो हमारा keyword है क्या उससे related हमारा URL create हो रहा है कि नहीं जो हमारा keyword है, क्या वो हमारे URL के अंदर आ रहा है कि नहीं, और कभी भी ध्यान रखें, जब भी आप URL before publishing any post, आपको ये ध्यान रखें कि आपका URL जो है, वही होना चाहिए, जो आप actually बनाना चाहते हैं, अगर आपने कुछ ऐसा कर दिया, कि पहले आपने कुछ और URL क्रियेट कर दिया, बात में आपने उसमें URL को चेंज कर दिया, तो आपके लिए जो है, अगर वो पहले से crawl हो चुका है, तो ऐसे में आपके पास में थोड़ी से difficulties हो जाएंगी, तो इसलिए उसको पहले ही हमें take care करना होता है, six की बात करें, metadata, metadata जो है, ये basically आपका जो भी पेज है, उसके बारे में description बताता है user को, तो ये जब भी कोई user सर्च करता है, तो वहाँ पे उसका सबसे पहले page का title वगरा आता है, उसके नीचे ही आपका पूरा meta description आता है, और ये भी एक आपका बहुत ही important factor है, term है, जो आपके crawling के साथ में जो इस्तेमाल किया जाता है, या सर्च क बात करते हैं, हम यहाँ पे tags की, tags एक बहुत ही important section होता है, हमारे पास, हमारे किसी भी page के उपर में, चाहे वो हम किसी भी तरह का SEO कर रहे हैं, तो ऐसी में जो tags है, वो basically हमारे keywords होते हैं, तो keywords को proper तरीके से add करना, और उसको optimize करवाना, ये बहुत ही important होता है, इसके बाद में आठे नंबर पे हमारे पास आता है content, content जो है, ये बहुत ही important है, जब भी हम कोई page create कर रहे हैं, या उसके अंदर, जो है, on page SEO कर रहे हैं, तो हमें ये भी make sure करना होता है, कि जो हमारी SEO से related, जो guidelines है, सर्च engine की, उसके according, जो minimum content है, वो proper होना चाहिए, और जो आपके paragraphs हैं, वो SEO के according होने चाहिए, आपके उस particular content के अंदर, आपके पास में, h1, h2, h3 tags जो है, वो आपके पास में होने चाहिए, table of content जो है, वो आपके पास में होना चाहिए, तो ये कुछ ऐसे important points हैं, जो आपको ध्यान रखने हैं, जब भी आप content के साथ में काम करेंगे, नाइन्थ की बा image को सरफ add नहीं करेंगे, image के साथ साथ में, उसको भी SEO friendly बनाना बहुत ही important होता है, और जब आप image का डाल रहे हैं, तो make sure ये करना है, कि आप उस image का, जो alt tag जिसको बुलते हैं, तो alternate जो text होता है, वो आपका डालना tag जो है, बहुत ही important होता है, अब ये क्यों important है, क्योंकि जब भी search engine crawling करता है, तो वो आपके सिरफ content को ही crawl नहीं करता, वो आपकी website के images को भी करता है, तो अगर कोई भी user आपके google पे जाके, किसी भी search engine पे जाकी, अगर search करता है, तो अगर वो website, all के उपर में click करता, तो आपकी website से related content base आपकी listing होती है, लेकिन अगर वो image section में जाता है तो वहां पर भी आपकी जो रैंकिंग है वो टॉप पे आ जाती है टेंथ हम बात करें यहां पे internal links जब भी हम on page SEO करते हैं तो इसमें हमें बहुत ही important section होता है कि हम internal जो links हैं वो provide करें अगर हमारा कुछ matching content है कोई matching एक निष्ट के according हम काफी सारे article publish कर रहे हैं तो उससे हम आपस में interlinking करेंगे so that की crawling जो हो रही है या जो भी आपके search engines हैं उनको भी यह पता चल सके कि यह जो pages है यह particular किसी एक ही niche को related है तो वो उसको उसी हिसाब से जो है crawling करेगा इसके बाद में हम बात करते हैं 10th जो की है आपका 11th which is your external links external link एक बहुत ही important task होता है external link यह जरूरी नहीं है कि आप किसी अपने किसी दूसरी कैसी के website को आपको external link देना है वो external link आप अपने social media को दे सकते हैं आपका YouTube channel उसके लिए दे सकते हैं या आपके पास में कोई दूसरा article कहीं पर लिखा हुआ है तो आप उसको link दे सकते हैं तो external link भी जो है आपके एक on page SEO का बहुत ही एहम हिस्सा है जब तक आप यह complete नहीं करेंगे आपका जो SEO score है वो 100% नहीं जा सकता finally 12th point की बात करते हैं तो 12th point होता है page speed यानि कि जो हमने page create करा है तो उसकी जो speed है loading speed है जो हमने images इस्तेमाल करी है तो जब कोई page load हो रहा है तो उस वक्त में आपकी images इतनी जादा heavy नहीं होनी चाहिए कि वो load होने में बहुत जादा time ले लें तो इसलिए आपको जो है इसके लिए भी कई सारे tools available हैं जिसका आप इस्तेमाल करके आप जो है page load की speed को check कर सकते हैं और जो भी आपको issues आ रहे हैं आप उनको जो है accordingly rectified कर सकते हैं तो ये कुछ 12 points मैंने आपको बताए हैं जो कि एक on page SEO करते वक्त आपको ध्यान रखने होते हैं इसके अलाबे भी कुछ और points हैं बड़ो बहुत ज़्यादा advance हो जाते हैं उसको जो है हम जब कभी भी online on page practical मैं आपको करके दिखाऊंगा SEO तो उस वक्त मैं आपको बताऊंगा कि ये सारे जो points हमने करे हैं इनको किस तरह से take करा जाता है और इसके साथ में जो आपके कुछ और points हैं उनको किस तरह से आपको take care करना है आपको आज का हमारा ये video है जो कि on page SEO के जो points मैंने आपको बताए हैं ये आपको पसंद आए होगी ये information आपको पसंद आए होगी अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो like कर दें और अगर आप नए है मेरे channel पर और अगर आप चाहते हैं कि digital marketing से related आपको knowledge चाहिए आपको affiliate marketing से related knowledge चाहिए आपको SEO से related knowledge चाहिए या फिर आपको landing pages से related knowledge चाहिए YouTube marketing related आपको knowledge चाहिए आपको social media marketing optimization paid Google ads, Facebook ads से related अगर आप content आपका interest है तो आप हमारे channel को subscribe कर सकते है तो इस channel पर यही सारे topics के उपर में हम content को upload करते हैं इस video के लिए इतना ही फिर मिलता हूँ एक और amazing video के साथ Till then stay safe, goodbye झाल